दोस्तों, स्वागत है आपका आज के न्यू व्लॉग में। आई होप आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं नोटरी क्या होता है और नोटरी किए जाने का बिल्कुल सही तरीका क्या है, उसी से जुड़े कुछ कानून आज की वीडियो में आपसे डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, नोटरी जो है किसी भी डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है और state government और सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने वर्कलोड को कम करने के लिए कुछ वकीलों को नोटरी के रूप में अपॉइंट कर देता है। ये जो नोटरी वकीलों को लोगों के बीच में होने वाले कुछ एग्रीमेंट और एफिडेविट्स को अटेस्ट करते हैं। और यहाँ पर यह ध्यान देना जरूरी है कि कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट्स नोटरी जो है, नोटरी वकील उसको अटेस्ट नहीं कर सकता जो उन्हें नहीं करने के लिए नोटरी रूल्स में कहा गया है। इसके साथ ही नोटरी वकील कोई भी ऐसे डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट नहीं करते हैं जिन्हें रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंडर भी रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए कुछ रिस्ट्रिक्शंस या डायरेक्शंस दी गई हैं। जैसे कि अगर किसी भी इमूवेबल प्रॉपर्टी की अगर सेल डीड को नोटरी के द्वारा अटेस्ट नहीं कर सकता और इसी के साथ अगर कोई शादी या मैरिज, विवाह या तलाक से संबंधित कोई भी डॉक्यूमेंट्स को भी नोटरी जो है वकील अटेस्ट नहीं कर सकता। और अगर ऐसा कोई डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट करता है तो उसको इनडिसिप्लिन के लिए कुछ कार्रवाई उसके अगेंस्ट की जा सकती है, जिसका पीनल कॉन्सिक्वेंसेस भी हो सकता है। और साथ ही जिस डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट उन्होंने किया है उस डॉक्यूमेंट्स को कोर्ट में किसी भी प्रकार का कोई मान्यता प्राप्त नहीं होती है। दैट मीन्स कि अगर कोई भी सेल डीड या इमूवेबल प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग या फिर अगर तलाक या शादी के रिगार्डिंग कोई भी डॉक्यूमेंट्स या डिवोर्स के रिगार्डिंग कोई भी डॉक्यूमेंट या डीड बनाई गई है तो उसका कोर्ट में कोई लीगल कॉन्सिक्वेंस नहीं होगा अगर कोई एग्जीक्यूट कर भी दिया गया है। लेकिन फिर भी देखो, कई ऐसे अनेक कॉन्ट्रैक्ट होते हैं जिन्हें अटेस्ट करने के लिए नोटरी वकील के पास कुछ राइट्स होते हैं और उन डॉक्यूमेंट्स को नोटरी वकील जो है वो अटेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि अनेक प्रकार के एग्रीमेंट जो होते हैं नोटरी वकील अटेस्ट करते हैं, जिनमें कंपनी मामलों से जुड़े हुए होते हैं, कुछ प्रोफेशनल कमर्शियल जुड़े हुए कुछ एग्रीमेंट होते हैं जिन्हें नोटरी वकील जो है वो अटेस्ट करते हैं। इनकी संख्या देखो बहुत लिमिटेड है क्योंकि बहुत कम इनको जो लाइसेंस इशू किए जाते हैं। जैसे कि अगर नोटरी वकील जो है वो केवल सिर्फ 11 महीने तक के लिए भी ही किसी रेंट डीड को अटेस्ट कर सकता है, रेंट एग्रीमेंट को अटेस्ट कर सकता है, और 11 महीने के ऊपर अगर रेंट डीड हो तो उसको तो रजिस्टर्ड करवाना ही पड़ेगा। और जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं प्रॉपर्टी या फिर प्रॉपर्टी से रिगार्डिंग जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं उससे जो डील होती है उसमें लगने वाले जो एग्रीमेंट होते हैं वो भी रजिस्टर्ड ही किए जाते हैं। अब बात करते अब आगे बात करते हैं नोटरी पर पावर ऑफ अटर्नी कि भाई पावर ऑफ अटर्नी पे नोटरी से क्या लेना देना है। तो किसी भी अगर प्रॉपर्टी से जुड़ी हुई पावर ऑफ अटर्नी किसी नोटरी वकील के माध्यम से अटेस्ट करवाई जाती है, लेकिन अगर कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी से जुड़ी हुई अगर पावर ऑफ अटर्नी है तो उसको रजिस्टर्ड करवाना ही पड़ता है। और पावर ऑफ अटर्नी भी देखो दो प्रकार की होती है। ऐसी पावर ऑफ अटर्नी जिसमें किसी प्रॉपर्टी के बेचने तक का राइट दिया गया है, यानी कि सिर्फ आपको सेल करने का राइट है, आगे जो है वो फर्दर कुछ और होगा। लेकिन आपको अगर सिर्फ सेल करने का राइट भी दिया गया है जिस पावर ऑफ अटॉर्नी में, तो उसको भी देखो रजिस्टर्ड करवाना जरूरी है। बिना रजिस्टर्ड पावर ऑफ अटॉर्नी की कोई वैल्यू नहीं होती। और कोई भी अगर गाड़ियों से संबंधित या, या वाहनों से कोई भी संबंधित या कोई मुकदमा लड़ने के लिए भी आपको जो कंसर्न पावर ऑफ अटॉर्नी है उस पर एक स्टैम्प पर नोटरी वकील से करवाई जा सकती है। या फिर हम बात करें कि ये कोई भी मोटर व्हीकल एक्सीडेंट से रिलेटेड या कोई केस हो या कोई कोर्ट केस हो गया या किसी भी गाड़ी से संबंधित कुछ भी अगर प्रकार का कोर्ट केस से रिलेटेड है तो एक प्रकार की स्टैम्प नॉर्मली नोटरी से करवाई जा सकती है। लेकिन अगर प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग जो है तो फिर वो रजिस्टर्ड करवाना पड़ेगा। अब बात करें अगर हम नॉर्मल एफिडेविट्स की कि अगर सभी टाइप के एफिडेविट्स जो होते हैं, तो जैसे कि आज के टाइम में हम देखते हैं कि सभी इंस्टीट्यूशंस में किसी ना किसी कार्रवाई को करने के लिए एक एफिडेविट देना पड़ता है। कोई भी बात जो है वो आपकी वर्बली और रिटर्न के तौर पर नहीं ली जाती है, तो उसके रिगार्डिंग में बोलते हैं कि भाई एफिडेविट्स लेके आओ, क्योंकि एफिडेविट के किसी भी यूनिवर्सिटी हो गया, किसी भी इंस्टीट्यूशन कहीं भी मांग सकते हैं आपसे, इनफैक्ट स्कूल तक भी मांग सकते हैं, स्कूल पे, बैंक में, कहीं पे भी। तो एफिडेविट देने पर भी किसी बात को माना जाता है, ठीक है। तो नोटरी वकील जो है होते हैं ऐसे एफिडेविट्स को अटेस्ट कर सकते हैं, उन्हें इसके मामले में सभी पावर्स दी गई हैं, यानी कि जो किसी भी टाइप का एफिडेविट हो, अंडरटेकिंग हो, उनको वो अटेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि हमने ऊपर देखा कि नोटरी वकील जो है वो गवर्नमेंट के पास सरकार के ही व्यक्ति होते हैं और गवर्नमेंट उन्हें अपना वर्कलोड कम करने के लिए अपॉइंट करती है, जो कि जनता से एक सिर्फ नाम के लिए एक अमाउंट लेकर गवर्नमेंट की ओर से डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट कर सकते हैं। जब भी कभी उन डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी मामला कोर्ट में लिया जाता है तो जो नोटरी वकील होगा जिसने उसको अटेस्ट किया है उसकी उस मामले में फिर उसकी गवाही भी देनी पड़ती है। अगर हम बात करें कुछ रुपए के लेन देन के मामले में कि अगर जब पैसे से अगर लेन देन हुआ है डील का, तो देखो टाइम टू टाइम हुआ क्या है कि रुपए के या पैसे के लेन देन का मामला भी लोगों को करना पड़ता है कि भाई किसी ने लोन लेना है या कुछ भी डॉक्यूमेंट, तो उसके लोन एग्रीमेंट या उससे रिलेटेड कुछ डॉक्यूमेंट्स बनाए जाएंगे और ऐसे लेन देन के मामले नोटरी जो वकील होते हैं वो अटेस्ट कर सकते हैं। हालांकि इसके लिए चेक हो गया और प्रॉमिसरी नोट भी जरूरी होती है देना, लेकिन फिर भी देखो एक स्थान पर अगर कोई नोटरी करवा लिया है तो ये एक अच्छा फॉर्म माना जाता है और ये जो लेन देन का एक पक्का प्रूफ होता है जिसका कोर्ट में कोई भी मना इनकार नहीं कर सकता। जैसे कि अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को कुछ पैसे उधार देता है, ठीक है, एक पार्टी ने दूसरी पार्टी को अगर पैसा उधार दिया है, तब अगर मैं एक स्थान पर किसी भी नोटरी एडवोकेट से अटेस्ट करवा लेता हूँ तो जो रुपये उधार लेने वाले व्यक्ति इस बात से मुकर नहीं सकता कि जो मैंने आपको कहाँ पे उधार दिए थे या उसने कोई रुपये आपसे उधार लिया है। तो ऐसे मामले में जो कोर्ट होता है वो नोटरी वकील को अपने पास बुलाकर उनसे पूरा उनकी गवाही लेकर पूछ सकता है। अब इसका नोटरी वकील का प्रोसेस क्या होता है कि क्या होती है प्रक्रिया, तो नोटरी वकील जब भी किसी भी डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट करते हैं तो उसके लिए नोटरी रूल्स में दिए गए हैं जिसके अकॉर्डिंग उन्हें काम करना होता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि नोटरी का कोई भी डॉक्यूमेंट्स बगैर स्टैंप के नहीं होता।
कि आपको उस पर स्टैम्प तो देखो लगानी ही पड़ेगी और नोटरी वकील जो होते हैं किसी भी डॉक्यूमेंट्स को ऐसे अटेस्ट नहीं करते हैं जिसमें कोई भी स्टैम्प नहीं लगाया गया हो। उन्हें स्टैम्प स्टैम्प अटेस्ट करने का ऑर्डर दिया गया है और कोरे कागज़ को नोटरी वकील जो है वो अटेस्ट नहीं कर सकता। उस पर अगर बात करें साथ में टिकट मोहर की, तो नोटरी वकील जब भी किसी डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट करते हैं तब उस पर वो दस रुपये के टिकट चिपकाते हैं। तो इन टिकट पर उनके द्वारा कोई भी मोहर लगाई जा सकती है और उस मोहर पर यानी कि उस स्टैम्प पर उनके साइन भी किए जाएंगे और कोई भी नोटरी इन दो चीज़ों के बगैर पूरी नहीं माना जाती। डॉक्यूमेंट्स नॉर्मली जो रूल ये है कि हर पेज पर दस रुपये की टिकट लगाई जाए और जितने भी पेज हैं उसके लिए उतनी टिकट दी जाए। अब इसका एक रजिस्टर मेंटेन किया जाता है। जो नोटरी वकील होते हैं वो एक रजिस्टर मेंटेन करने की उन्हें जरूरत होती है, क्योंकि रूल्स में उन्हें कहा गया है कि उन्हें एक रजिस्टर मेंटेन करना होगा जिसमें जितने भी लोगों के डॉक्यूमेंट्स जो अटेस्ट किए गए हैं उन सब की कंप्लीट डिटेल्स होगी और उस डॉक्यूमेंट्स में उस रजिस्टर में सब कुछ डाला गया नंबर, क्योंकि जिस सीरियल पे अगर आपका रजिस्टर में वो लिखा गया है तो उसको उस पार्टी के एफिडेविट्स के साथ आगे उस पार्टी का जो सीरियल नंबर है वो उस पर दिया जाए। तो ऐसा रजिस्टर उन्हें हमेशा अपने संभाल कर रखना होता है, क्योंकि जब भी कोर्ट में उन्हें ऐसा रजिस्टर के साथ कोर्ट में बुलाया जाएगा गवाही के लिए तो उनको रजिस्टर लेकर कोर्ट में पेश होना होता है और ये गवाही देनी होती है कि उनके द्वारा किया गया जो डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट है वो बिल्कुल वैलिड है और उनकी गवाही से कोई भी मामला बिल्कुल ईजिली प्रूफ क्लियर हो जाता है। अगर कोई भी मामला कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो उस डॉक्यूमेंट्स में, उस केस में क्या होता है कि जो सिग्नेचर की भी इन्वेस्टिगेशन या जांच की जाती है, क्योंकि जिस सिग्नेचर को पार्टी ने नोटरी वकील के अकॉर्डिंग रजिस्टर्ड किया है, रजिस्टर में किया है, तो उसकी जो इन्वेस्टिगेशन होगी डॉक्यूमेंट्स की देखकर की जा सकती है। यहाँ पे यह भी ध्यान देना जरूरी है कि जब भी कोई डॉक्यूमेंट्स पर अगर सिग्नेचर किए जाएं तो पार्टीज को नोटरी वकील के सामने प्रेजेंट होना जरूरी है और उसके रजिस्टर में भी सिग्नेचर उनसे करवाना चाहिए, क्योंकि आमतौर पर देखा जाता है कि लोग अपने काम में जल्दी निकालने के पर्पज से बिना साइन के ही नोटरी करवा लेते हैं, और जबकि ये तरीका बिल्कुल गलत है, क्योंकि अगर मामला अगर कोर्ट में उठता है तो फर्जी सिग्नेचर के आधार पर कोई भी दावा नहीं किया जा सकता और जिससे आपने नोटरी करवाया है वो हो सकता है कल को वहाँ मिले भी नहीं, तो उसको कहाँ ढूंढते फिरोगे। तो इसलिए आपको ये ध्यान देना चाहिए कि छोटे से छोटे मामले में भी, चाहे फिर वो एक रेंट एग्रीमेंट ही भले ही क्यों ना हो, तो उसको खुद आप नोटरी वकील के पास जाना चाहिए और साथ में दो विटनेस भी लेकर जाओ और उनके भी सिग्नेचर उस रजिस्टर में करवाना चाहिए, ताकि कोई भी जो सिग्नेचर नहीं बल्कि उन पार्टी की पूरी डिटेल भी होनी चाहिए। यानी कि जो विटनेस बन रहे हैं उनका सिर्फ सिग्नेचर ही नहीं बल्कि उनकी पूरी डिटेल्स, जैसे कि आधार कार्ड हो गया या कोई भी नंबर जो है नोटरी वकील जो है अपने रजिस्टर में उनको नोट कर सकता है। नोटरी के केस में जो रजिस्टर है वो सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होता है, क्योंकि जैसे डॉक्यूमेंट्स को संभाल कर रखना होता है नोटरी वकील की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है और इसी के लिए जो डॉक्यूमेंट जनता है द्वारा उन्हें कुछ राशि वसूल की जाती है। गवर्नमेंट भी उनसे यही एक्सपेक्ट करती है कि वो सभी रजिस्टर्ड को संभाल कर रखते हैं अपने पास और समय आने पर, उनको टाइम आने पर उन्हें कोर्ट में पेश कर सकते हैं।
तो जब भी अगर हम, जब भी कभी हम कोई एग्रीमेंट करते हैं तो उन्हें कोरे कागज़ पर साइन करवा लेना बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि जब भी हम कोई एग्रीमेंट करते हैं तो उसे कोरे कागज़ पर साइन करवाना बिल्कुल ठीक बात नहीं है, क्योंकि देखो छोटे से छोटे एग्रीमेंट को भी नोटरी के माध्यम से रजिस्टर करवाना चाहिए, जिससे कि आपके पास एक पुख्ता यानी कि एक पक्का सबूत तैयार हो जाए। तो ये था दोस्तों आज का व्लॉग, जिसमें हमने देखा कि नोटरी कैसे करवाई जाए और नोटरी का क्या क्या उद्देश्य है, कैसे पर्पस और कौन कौन कर सकता है, किस डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग हो सकती है और क्या उसका प्रोसेस है। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है। दोस्तों इन्फॉर्मेटिव लगी प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर करना और बेल आइकन को भी प्रेस करना, क्योंकि देखो ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको और दूसरी किसी दूसरे चैनल पर नहीं मिलने वाली। कितनी शॉर्ट्स वीडियो में आपको मीन्स कि हम कोशिश करते हैं कम से कम टाइम में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट कंसेप्ट करवाया जाए। तो दोस्तों मिलते हैं जल्दी आपको एक न्यू ब्लॉग के साथ।